कॉंग्रिस पार्टी के विदायक विरेन चौध्रे जी इसक्त हमारे साथ हैं विरेन जी जिस तरीके से आज जब रारिश हुई बारिश में लखनौं की हालात हमने देखा किस तरीके बारिश हुई कि भी रारिश होने रहती। और बारिस एक देड़ गंटे जो भी होई होगी मुझे विता नहीं पूरा लेकिन उतनी ही देर में जो विदान सवा में हम लोग बैठे सतर के अंदर पीछे से आवा जाने लगी सत्तापक्ष में एक महिला विदायक जी ने कहा पानी पानी तो लगा कि कुछ लग रहा है तो बाहर आया तो देखा लिफ्ट बंद है नीचे बेसमें में पानी बरा हुआ और मुझे तो ये बार बार ये एक सवाल या प्रस्न लगता है कि जब से ये विदानसभा 288 वी विदानसभा का गठन हुआ है विदानसभा अध्यच महाना जी 번े हैं लगातार विदानसभा के लिफजटलाट हुआ है और रिनिवेशन के काम चलना है कभी पाटक बदले कैया है कभी कुर्सियां बदली के बदले गई है कभी के की थी और ये कहा था कि नगर निगम के जो अफसर हैं वो पूरा जो नालोगी सफाई हैं वो सही कर लें किसी भी तरीके का जल भरा और की स्थिति नहों तो क्या सीम के आदेश के बाद भी इस तरकी चोर विदानसबा में पानी भर जाना है देखे सबसे बड़ी बात है लक सीवेज ठीक किया यहां का सीवेज अच्छा करा है इसी का प्रणाम है कि आज विदानसबा में पानी देखने को मिनना है शुपाल लादो जी ने भी ट्वीट किया उन्होंने कहा कि सबसे यादा बजट की जरूरत तो सदन को है क्या क्या क्यों जिस तरीके से यहां पर पा सी आ रहे कि उस बजट पे ज्यादा हिस्सा तो यहीं लगाना पड़ेगा जहां खुद पानी भर जा रहा है गाड़िया ने निकल पार रहे हम लोग बाहर नहीं निकल पार रहे हैं तो उस प्रदेश के तमाम उन सहरों के बारे में क्या होगा जिन सहरों में पहले से टेने सब्सक्राइब के बारे में तो निश्ची तुप सज्ञान लेना चाहिए कि कम से कम जहां विदान सबाएं वहां तो सुदार लो आप लोग क्या ये बात सदर में उठाएंगे आप मिनिश्ची तो अब बाहर निकले हैं तमाम विदायक हमारे साथ बैठे हुए थे सभी लोग इस बात पर पर श्राशा कर रहे हैं एक तो हम बुचारे बुजरुक विदायक थे मेरे खाल से नाम बोल ला हूं वो कर रहे हैं मैं तो ब्लेट पेशर का मरीज विदायकों को परिशानी का सामना करना पड़ा है हूं हमने आपको बताया कॉंग्रस पार्टी के विदायक विदायक विरेन चौधरी जेन ABP गंगा खबर आपकी जबाँ आपकी